Hello friends, welcome to your channel Math with Noor. Today video is gonna be about elimination method. So let's get start the video. Elimination method work कैसे करता है ये तो आज मैं आपको बताऊंगी, पर इसके साथ साथ मैं आज आपको ये भी बताऊंगी जो हम इसके अंदर x और y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, जो हम x, जो हमने x और y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे वो वैल्यू हमने सही भी फाइंड आउट की है या नहीं। Elimination method नेम से ही क्लियर हो रहा है कि हम क्या करेंगे, कुछ एलिमिनेट करेंगे इसके अंदर। हमें क्या दी हुई है, दो इक्वेशन दी हुई है, three x plus four y equals to ten, two x minus two y equals to two. ये दो इक्वेशन हमें दी हुई हैं। जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन, इसको मैं नंबरिंग कर लेती हूँ, ये क्या है मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन और ये क्या है मेरी सेकंड इक्वेशन। अब जो मेरे पास ये फर्स्ट इक्वेशन है, ये क्या है मेरी एक्स वाली टर्म और ये वाई वाली टर्म और ये कांस्टेंट टर्म। ऐसे ही नीचे हमारे पास ये एक्स वाली टर्म, ये वाई वाली टर्म और ये कांस्टेंट टर्म। हमें क्या करना है, कुछ एलिमिनेट करना है। सपोज मैं क्या करूँगी, एक्स वाले टर्म को एलिमिनेट करूँगी इसके अंदर से। मैं क्या करूँगी, एक्स वाले टर्म को एलिमिनेट करूँगी। ऐसे तो ये एलिमिनेट होगी नहीं, मुझे क्या करने पड़ करना पड़ेगा, इसके कोफिशिएंट इक्वल करने पड़ेंगे। अब देखो three x minus two x करेंगे तब ये कुछ भी मतलब three x minus two x x आएगा मेरे पास, that means कुछ भी एलिमिनेट नहीं हो, बट मुझे क्या करना है, एलिमिनेट करना है। इसलिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये कोफिशिएंट जो इसके आगे दिए हुए हैं मेरे पास, एक्स का कोफिशिएंट क्या है थ्री और नीचे वाली इक्वेशन में एक्स का कोफिशिएंट क्या है टू। मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके कोफिशिएंट दोनों के इक्वल करने पड़ेंगे। मुझे किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कि इसके कोफिशिएंट जो है मेरे पास एक्स वाली टर्म के वो इक्वल हो जाएं, ताकि मैं क्या कर सकूं, एलिमिनेट कर सकूं। मैं यहाँ पर क्या कर, करूँगी, एक्स वाली टर्म को एलिमिनेट करूँगी। मैं वाई वाली टर्म को भी एलिमिनेट कर सकती हूँ। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर एक्स वाली टर्म को एलिमिनेट करूँगी। जो ये इक्वेशन है मैं इसको नीचे लिख लेती हूँ, three x plus four y equals to ten, two x minus two y equals to two. ये क्या मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन और ये क्या सेकंड इक्वेशन। अब मैंने क्या करना है, एक्स वाली टर्म को एलिमिनेट करना है। That means मुझे क्या करना है, एक्स वाले एक्स के आगे जो मेरे पास ये कोफिशिएंट है इसका ये इक्वल करने पड़ेंगे तब एलिमिनेट होगा मेरे पास। इसके लिए मुझे क्या करना है, एक्स का कोफिशिएंट मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन में क्या है थ्री, यहाँ पर मेरे पास एक्स का कोफिशिएंट क्या है थ्री, इस थ्री की मल्टीप्लाई मैं क्या कर दूंगी, नीचे वाली इक्वेशन में कर दूंगी इस थ्री की मल्टीप्लाई। और जो मेरे पास सेकंड इक्वेशन है इसके अंदर मेरे पास एक्स का कोफिशिएंट क्या है टू, एक्स का कोफिशिएंट क्या है मेरे पास टू, इस टू की मल्टीप्लाई मैं ऊपर वाली इक्वेशन में कर दूंगी। अब क्या हो जाएंगे, अब मुझे क्या करना है, मेरे पास three x plus four y equals to ten ये इक्वेशन है, इस इस इक्वेशन में मैं क्या करूँगी, टू की मल्टीप्लाई कर दूंगी, थ्री एक्स multiply two plus four y multiply two ten multiply two. अब थ्री की मल्टीप्लाई मैं इस इक्वेशन में करूँगी, three multiply two x minus two y multiply three equals to two multiply three. अब मैं मल्टीप्लाई करके लिख लेती हूँ, थ्री टू जा सिक्स एक्स माइनस फोर टू ज़ा एट वाई, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, थ्री टू ज़ा सिक्स माइनस थ्री टू ज़ा six y equals to three to ज़ा सिक्स। अब मुझे क्या करना है, अब यहाँ पर कोई साइन नहीं दिया हुआ, डेट मीन्स यहाँ क्या आ, कैसा साइन है, प्लस का साइन है। अब six x plus six x क्या हो जाएंगे, ट्वेल्व एक्स। मैंने क्या किया था कि एक्स वाले टर्म का एलिमिनेट करना था मुझे, बट ये तो एलिमिनेट नहीं हो रही, मुझे क्या करना पड़ेगा, साइन चेंज करने पड़ेंगे। अब यहाँ पर कोई साइन नहीं था, प्लस का साइन है, इसका मतलब मैंने क्या किया, माइनस से मल्टीप्लाई कर दी पूरी इक्वेशन में। अब जब मैंने माइनस से मल्टीप्लाई की, यहाँ भी साइन चेंज हो जाएगा, प्लस का साइन आ जाएगा, और यहाँ प्लस का साइन है तो माइनस का साइन आ जाएगा। आप कुछ भी बोल सकते हो, जैसे यहाँ पे प्लस का साइन था, मैंने क्या किया, चेंज किया, माइनस का किया। अब यहाँ माइनस का था, मैंने क्या किया, प्लस का किया। यहाँ प्लस का था, माइनस का लगाया मैंने चिन्ह यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स, इतनी बात। आप ये भी बोल सकते हो कि मैंने पूरी इक्वेशन में माइनस साइन से मल्टीप्लाई की है। जब मैंने यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई की, माइनस माइनस प्लस हुए, माइनस प्लस माइनस हुआ, आप कुछ भी बोल सकते हो। अब क्या होगा मेरे पास, ये टर्म प्लस की और ये क्या, ये वाला साइन कंसीडर करना है। अब आपने ये प्लस माइनस ये वाले साइन आपने क्या करना है, अब इनके ऊपर आपने ध्यान नहीं देना, आपने जो नीचे वाले साइन है उनके ऊपर फोकस करना है। ये क्या मेरे पास प्लस सिक्स एक्स और नीचे वाला, और ये क्या मेरे पास minus six x, six x, ये क्या हुआ, आपस में कैंसिल हो गए हैं मेरे पास। अब मेरे पास हमें क्या करना है, इस साइन पे फोकस नहीं करना, इन दोनों साइन पे फोकस करना है। माइनस प्लस क्या होता है मेरे पास, माइनस, माइनस प्लस क्या होता है मेरे पास, यहाँ पर क्या है मेरे पास प्लस का साइन है, प्लस प्लस क्या होता है मेरे पास प्लस। एट और सिक्स कितने हुए, फोर्टीन वाई, एट और सिक्स कितने हुए, fourteen y, twenty minus six fourteen. ये क्या है मेरे पास प्लस और ये क्या है मेरे पास माइनस में, सिक्स यहाँ पर मेरे पास क्या है माइनस में है, ट्वेंटी माइनस सिक्स कितने हुए fourteen, plus minus minus, that means twenty minus six करेंगे तब कितना आएगा फोर्टीन। अब हम क्या करेंगे, मेरे पास क्या आया fourteen y equals to fourteen. अब मेरे पास यहाँ फोर्टीन क्या है मल्टीप्लाई में है, फोर्टीन क्या है मल्टीप्लाई में है वाई के साथ, तो ये क्या चला जाएगा अब डिवाइड में चला जाएगा। फोर्टीन को फोर्टीन से कैंसिल किया तो मेरे पास क्या आई वैल्यू वन, वाई की वैल्यू क्या आई है मेरे पास वन।
Y की वैल्यू जैसे मेरे पास अब वन आई है, अब मैं क्या करूँगी, इस y की वैल्यू को इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर सकती हूँ या सेकंड में, किसी भी इक्वेशन में पुट करके x की वैल्यू वहाँ से फाइंड आउट करूँगी। सपोज मैंने क्या किया, फर्स्ट इक्वेशन में उसको पुट किया, three x plus four y equals to ten, ये इक्वेशन है, इसके अंदर मैं क्या करूँगी, y की वैल्यू पुट करूँगी। यहाँ y की वैल्यू कितनी है, one equals to ten, three x plus four equals to ten, three x ten. अब यहाँ पर मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड फोर जो है वो प्लस का है, वो अब राइट हैंड साइड वो क्या हो जाएगा, minus four, ten minus four six. अब x के साथ जो थ्री है वो क्या है, मल्टीप्लाई में है, जब वो दूसरी साइड जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, डिवाइड में, six upon three, three to ज़ा सिक्स, डैट मीन्स x की वैल्यू क्या आई है मेरे पास, टू, x की वैल्यू क्या आई है मेरे पास, टू। अब मेरे पास x की वैल्यू टू आई है और y की वैल्यू क्या आई है मेरे पास, वन। x की वैल्यू क्या आई है मेरे पास, टू, और y की वैल्यू क्या आई है मेरे पास, वन। अब ये वैल्यू जो मेरे पास आई है, x की वैल्यू टू y की वैल्यू वन, क्या ये वैल्यू सही है? जो मैंने दो इक्वेशन की हेल्प से elimination method को यूज़ करके ये वैल्यू हमने फाइंड आउट की है x और y की। कई बार क्या होता है, हमसे मिस्टेक हो जाती है, जैसे अब मुझसे यहाँ पे मिस्टेक हो गई थी, यहाँ पर क्या था, प्लस का साइन था और मैंने क्या कर दिया था, गलती से माइनस का साइन लगा दिया था, मेरी वैल्यू अब क्या हो जाती, गलती से मेरी वैल्यू कुछ और आ जाती, मतलब y की वैल्यू कुछ और आ सकती थी, साइन चेंज हो गए थे, y की वैल्यू में भी चेंज हो जाती, x की वैल्यू भी। अब मैंने जो हमारे यहाँ पे x की वैल्यू हमारी टू आई है, y की वैल्यू हमारी वन आई है। अब हम चेक करेंगे कि ये वैल्यू हमारी सही है। एग्जाम में हम क्या करेंगे, चेक कर सकते हैं कि हमारा आंसर क्या सही है। हम क्या करेंगे, जो मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन है, मैंने क्या किया, वो इक्वेशन ले ली, कोई भी इक्वेशन ले सकते हैं, सेकंड भी आप ले सकते हो। अब मेरे पास क्या है, x की वैल्यू कितनी आई थी, टू, मैंने क्या किया यहाँ पे टू रख दिया, फोर, और y की वैल्यू कितनी आई है मेरे पास, वन, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस फोर, फोर वन ज़ा four equals to ten, six plus four ten, ten equals to ten होता है। डैट मीन्स एक्स और वाई की वैल्यू हमारी क्या है, सही आई है। इससे मुझे ये पता चल गया। अब क्योंकि मुझसे अब यहाँ मिस्टेक हो गई थी, बट मैंने एकदम मेरी नज़र चली गई, मैंने तो देख लिया यहाँ पर कि मुझसे मिस्टेक हो गई है। बट जब हम कई बार एग्ज़ाम में बैठे होते हैं ना, एक्स और वाई की वैल्यू अब हमारे पास गलत भी आ सकती है, गलत आ जाती है, जैसे अब मेरे पास एक्स और वाई की वैल्यू भी, बट हम ऐसे चेक कर सकते हैं, किसी भी कोई भी इक्वेशन हम ले सकते हैं, फर्स्ट ले सकते हैं, सेकंड ले सकते हैं, सेकंड भी ले सकते हैं। जैसे अब मैं आपको बता देती हूँ, आप सोचोगे कि मैं बार बार फर्स्ट ही क्यों ले रही हूँ, सेकंड भी आप ले सकते हो, सेकंड इक्वेशन। यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू जो हमारी आई है वो रखो टू माइनस टू, और वाई की वैल्यू क्या आई है वन, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा two, four minus two two, two equals to two, two equals to two होता है ना, ये बात तो सही है। जीरो जीरो के इक्वल होती है, टू टू के इक्वल होता है। डैट मीन्स जो मैंने एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट की है वो वैल्यू क्या है मेरी, सही है। ऐसे ही फ्रेंड्स आप चेक भी कर सकते हो। I hope you like the video. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Thanks for the watching.